नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय मित्रों और साथियों, आज की जो success की और शुभाक्षर है वो दो दिन के लिए है। 11 फरवरी और 12 फरवरी को दोनों ही दिन एक ही success की और एक ही शुभाक्षर काम करेगा। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर, गोचर के आधार पर ये दो दिन बहुत अद्भुत है। ऐसे ही 13 और 14 भी होगा, क्योंकि जो ग्रह गोचर है वो इस बात का संकेत दे रहे कि यदि 11 और 12, 11 और 12 फरवरी को ये success की और शुभाक्षर आप अपने जीवन में उपयोग में लाते रहिए, उपाय आप कर ले तो जीवन में सुकून और शांति जरूर आए। मित्रों, हर रोज 24 घंटे पहले एक success की और एक शुभाक्षर आपको बताता हूं 2 बजे। साथियों, मैं हथेली में सरसों नहीं उगाता हूं, ना मैं हवा में बात करता हूं, नहीं ये कोई चमत्कार है, पूर्णता वैदिक उपाय है और जो आ-, ये उपाय आपके जीवन की दशा और दृष्टि बदले। हर रोज के ग्रह नक्षत्रों के आधार पर बनाया गया ये ज्योतिषीय उपाय कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, परिवार, स्वास्थ्य, जीवन की कैसी भी बाधा हो उस बाधा से आपको मुक्ति देगा। कहां आपका ग्रह बैठा है, ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या है, दशा क्या है, भूल जाइए। कहां आप रहते ये भी भूल जाइए, क्योंकि ये दैनिक गोचर के आधार पर है और ये प्रयोग, ये उपाय आपको लाभ अवश्य दे। बस एक बात का ध्यान रखिएगा, इस प्रयोग में निरंतरता चाहिए, धैर्य चाहिए, संयम चाहिए। और जब आप इस प्रयोग को निरंतर 90 दिन तक करेंगे तो आप महसूस करेंगे अपने मॉलिक्यूलर सिस्टम में परिवर्तन, आपका मेटाबॉलिज्म सिस्टम जो है उसमें रूपांतरण अद्भुत है। एक निश्चित समय, हर रोज वो समय मैं बताता हूं। तो 11 और 12 फरवरी का शुभाक्षर और success की आपके सामने लेके आ रहा हूं। याद रखिएगा, 24 घंटे में चमत्कार नहीं होता है मित्रों। इसके लिए आपको निरंतर 90 दिन धैर्य, संयम और विश्वास के साथ इस उपाय को करना लाभ जरूर देगा। तो 11 और 12 फरवरी यानी शुक्रवार शनिवार की जो success की और है वो मैं आपके सामने ला रहा हूं। आज इन दोनों दिन आप प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत के पूर्व, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत, स्नान से पूर्व, स्नान नहीं करना, स्नान से पूर्व 7 चम्मच कच्चा दूध, 7 चुटकी फिटकरी, 7 चुटकी फिटकरी का पाउडर, जिस जल से आप स्नान करेंगे उस जल में मिला दीजिए, मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए और उस जल से स्नान करिएगा। मतलब आज के दिन प्रातःकाल नित्यक्रम नित्यक्रम से निवृत्त हो, स्नान से पूर्व जिस जल से आप स्नान करेंगे उसमें सात चम्मच कच्चा दूध और सात चुटकी फिटकरी का पाउडर जल में मिलाकर मिक्स कर दीजिए और उस जल से स्नान करिए। और स्नान के बाद नौ डली फिटकरी ले, उसकी उस फिटकरी को अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार उसार कर नाली में प्रवाह कर दीजिए। एक बात ध्यान रखिएगा, दोपहर एक बजकर उन्नीस मिनट से लेकर दो बजकर बारह मिनट के बीच में चाय, दूध और जल का सेवन नहीं करना, इस बात का ध्यान रखिएगा इस उपाय। हाँ, यदि आप डॉक्टर हैं और डॉक्टर के पास गए और आप अस्वस्थ हैं तब ये बाध्यता नहीं है, जलपान ले सकते हैं। मेडिकल की कोई प्रॉब्लम है तो आप जलपान लें, लेकिन जो टाइम बताया उस दौरान आप नहीं लें। ये आज की success की, अब करके देखिएगा, अद्भुत प्रयोग है ये। शुक्रवार और शनिवार यानी ग्यारह और बारह फरवरी की success की थी। और बात करता हूं शुभाक्षर का। शुभाक्षर भी शुक्रवार और शनिवार का यानी ग्यारह फरवरी दो हज़ार बाईस और बारह फरवरी दो हज़ार बाईस को यही शुभाक्षर रहेगा। प्रातःकाल सवा सात बजे के आसपास यानी success की के बाद एक प्लेन पेपर ले लें और प्लेन पेपर पर लिखा कुछ नहीं होना चाहिए, प्रिंट कुछ नहीं होना चाहिए, एकदम प्लेन होना चाहिए। लाल स्याही के पेन से बीचों बीच में ऐरावत वाला आप ए लिखना, आप ध्यान से देख लीजिए, ये ऐरावत वाला ए है, अक्सर बीचों बीच में होना चाहिए और लिखने का जो समय वो सत्रह सेकंड ही है। परिपूर्ण श्रद्धा, विश्वास, प्रेम के साथ इस शुभाक्षर ए को सत्रह सेकंड में प्लेन पेपर पे लिखना है। तत्पश्चात शांति से इसकी ऊर्जा को एहसास करना है, महसूस करना है। अपने सामने रख दीजिए। कंबल के आसन पर बैठ जाइए। कमर सीधी हो, नब्बे डिग्री, सहज भाव हो, कोई तनाव नहीं, किसी तरह का कोई दबाव नहीं। धीरे धीरे श्वास लेते हुए पूरी श्वास को आप फेफड़ों में भर दीजिए। श्वास को फेफड़े के भरने के बाद पूरी श्वास को फेफड़ों से आप बाहर निकाल दीजिए, एकदम पूरा श्वास को बाहर निकाल दीजिए। अब न श्वास लीजिए न छोड़िए, श्वास को रोक दीजिए और पेट को भीतर खींचिए। जब पेट भीतर खींच ले, श्वास रोक ले, सीधे हाथ की पहली उंगली और अंगूठे से जहां पर बिंदी लगाते वहां से पंच करके जोर से पकड़ लीजिए। पकड़ लिया, तत्पश्चात आपका जो लोअर पार्ट ऑफ बॉडी है, लोअर पार्ट बॉडी को यानी गुदा स्थान को संकोचन करके ऊपर की ओर खींचना है। इस जगह को जोर से चिमटी भरकर, चुटकी भरकर पकड़ना है, पिंच से पकड़ना है। श्वास आपने रोकी हुई है, पेट आपका अंदर है और बॉडी का जो लोअर पार्ट है यानी गुदा स्थान है, संकोचन करके ऊपर खींचना है सत्रह सेकंड के लिए। सत्रह सेकंड के बाद छोड़ दीजिए। पुनः सत्रह सेकंड श्वास भरना है पूरी श्वास को बाहर निकालना है। श्वास बाहर निकालने के बाद श्वास नहीं लेना है, श्वास को रोकना है, पेट को भीतर, आज्ञा चक्र पर जोर से पंच और लोअर पार्ट ऑफ बॉडी यानी गुदा स्थान को संकोचन करके ऊपर खींचना है 17 सेकंड के लिए। ऐसा 4 बार करना, यानी 1 मिनट 8 सेकंड। जब आप 1 मिनट 8 सेकंड एक उपाय कर रहे हो, यानी गुदा स्थान को ऊपर खींच रहे हैं, पंच कर रहे हैं, श्वास को रोके हुए 17 सेकंड, 17 सेकंड, 17 सेकंड, 17 सेकंड, तब अपनी चेतना के झूले पर शुभाक्षर ए को झुलाना है। सबकॉन्शियस माइंड में अपनी चेतना में शुभाक्षर ए को अनुभव करना है। ये अद्भुत है, करके देखिए, जीवन की दशा और दृष्टि बदल दे। ये अद्भुत है। तत्पश्चात पुनः 1 मिनट 8 सेकंड दूसरा प्रोग्राम, शुभाक्षर ए का विश्वास और प्रेम के साथ विजुअलाइजेशन करना है। कैसे? ये शुभाक्षर ए है आपका, आप इसे अपने सामने रख दीजिए। 17 सेकंड खुली आंखों से पूर्ण विश्वास और प्रेम के साथ अपलक इसे देखते रहना है। 17 सेकंड के बाद आंख बंद करके अपने सबकॉन्शियस माइंड, अपनी चेतना, अपने आज्ञा चक्र पर शुभाक्षर एक को महसूस करना है। पुनः आंख खोलिए, शुभाक्षर एक को देखिए 17 सेकंड, पुनः आंख बंद करके शुभाक्षर एक को अपनी चेतना, अपने सबकॉन्शियस माइंड, अपने आज्ञा चक्र पर अनुभव करना है। यानी 1 मिनट 8 सेकंड में 17 सेकंड, 17 सेकंड आंख खोलकर और 17 सेकंड, 17 सेकंड आंख बंद करके शुभाक्षर एक का अनुभव करना। 1 मिनट 8 सेकंड, 2 मिनट 16 सेकंड, अब बचा 3 मिनट 24 सेकंड। टोटल जो ये उपाय ये 5 मिनट 40 सेकंड का है। मित्रों साथियों, तीसरा उपाय, अंगुलियां और अंगूठे को मिलाकर शुक्री मुद्रा बना दीजिए। एक ऐसी मुद्रा है जो आपकी जीवन की हर बाधा, हर परेशानी से आपको मुक्ति देगी। ऐसे ये शुक्री मुद्रा है। आपका हाथ ऐसे भी रह सकता है, आपका हाथ ऐसे भी रह सकता है और आपका हाथ ऐसे भी रह सकता है। हाथ कैसे भी रह सकते हैं, हथेलियां आकाश की ओर। 1 मिनट 8 सेकंड का पहला चरण है। पहले चरण में 4 राउंड है, 17 सेकंड, 17 सेकंड, 17 सेकंड, 17 सेकंड। पहले 17 सेकंड में धीरे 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 श्वास को लेना है और श्वास को फेफड़ों में 17 सेकंड के लिए रोकना है। 17 सेकंड श्वास रोकने के बाद 17 सेकंड में धीरे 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 श्वास को छोड़ना है। जब आपने श्वास को छोड़ दिया, अब न श्वास लेना और छोड़ना है। 17 सेकंड के लिए श्वास को बाहर रोकना है। 17 सेकंड में आपने श्वास को लिया, 17 सेकंड श्वास को अपने फेफड़ों में रोका, छाती में रोका, 17 सेकंड में पुनः धीरे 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 श्वास को छोड़ना है और 17 सेकंड के लिए श्वास लेना और छोड़ना है, श्वास को बाहर रोकना रखना है। तो 1 मिनट 8 सेकंड श्वासों के झूले पर शुभाक्षर एक को झुलाना है। ऐसा 3 बार करना। मित्रों साथियों, है जीवन के कोई समस्या तो समाधान है ये उपाय।
बस निरंतर 90 दिन तक करना है। हर रोज मैं एक शुभाक्षर और एक success की 2 बजे दोपहर में Gurumantra With Daati Maharaj पे डालता हूं। ये समझ में नहीं आ रहा लोगों को, लेकिन अनुभव में जबरदस्त आएगा। ये ऐसा उपाय है कि हर रोज आपके जन्मांक के एक ग्रह को ये आपके अनुकूल करेगा और बदल देगा आपकी दशा और दृष्टि, खोल देगा भाग्य का ताला। आपकी किस्मत की चाबी आपके हाथ में होगी। सुबह 5 मिनट 40 सेकंड का ये उपाय, दोपहर में 1 से 2 बजे के बीच में पुनः इसको करना है 6 बार, तो 6 मिनट 48 सेकंड सुबह का होगा। प्रयोग यही होगा। श्वास को भीतर लिया 17 सेकंड में, 17 सेकंड श्वास को अपने छाती में रोका, 17 सेकंड में धीरे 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 श्वास को छोड़ा और 17 सेकंड में श्वास बाहर रोका। 1 मिनट 8 सेकंड श्वासों के झूले पर शुभाक्षर अ को झुलाना है। ऐसा 6 बार करना है, 6 मिनट 48 सेकंड। जब आप ये कर लें सुबह, तो इसको फोल्ड करके दिन भर इसे लाल कपड़े की थैली में डालकर इस शुभाक्षर ए को अपने पास रखना है। मित्रों साथियों, ये दिन भर आपके साथ रहेगा। रात्रि में सोने से ठीक 10 मिनट पहले पुनः 1 मिनट 8 सेकंड वाला जो उपाय है, यानी श्वास को भीतर लिया, चेतना के साथ शुभाक्षर ए, श्वास को 17 सेकंड के लिए श्वास फेफड़ों में रोका, चेतना के साथ शुभाक्षर ए, श्वास को धीरे धीरे 17 सेकंड में छोड़ा, चेतना के साथ शुभाक्षर ए, और श्वास को 17 सेकंड के लिए बाहर रोका, चेतना के पास शुभाक्षर ए। 1 मिनट 8 सेकंड श्वासों के झूले पर चेतना पर शुभाक्षर ए को झुलाना है, ऐसा 9 बार करना है। मित्रों साथियों, तत्पश्चात ये जो शुभाक्षर ए जो आपने लाल कपड़े की थैली में डाला, क्योंकि 90 दिन करना है तो एक छोटी सी थैली बना दी, हर रोज उसमें डाले। अब आप ये जो शुभाक्षर ए है 7 बार अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज उतार कर अपने तकिए के नीचे रख दे। दिन भर जेब में रखना, शाम को तकिए के नीचे रखना। दूसरे दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सर्वप्रथम ये जो शुभाक्षर ए है इसको बीचों बीच से, एकदम बीचों बीच से ऐसे फाड़ देना। ध्यान रखना साथियों, बीचों बीच से होना चाहिए, ऐसे ये फाड़ दिया। अब ये जो शुभाक्षर ए है इसे किसी तालाब या बहते पानी में प्रवाह कर देना। मित्रों साथियों, बहुत जरूरी है ये पैर में नहीं आए, इसी पेपर को जलाना नहीं है और कचरे में नहीं फेंकना है, पानी में प्रवाह करना है, तालाब या नदी के, या फिर किसी घर के बाहर किसी पेड़ के नीचे लकड़ी से गड्ढा खोदकर इसको दबा देना है। इस बात का ध्यान है। मित्रों साथियों, अद्भुत उपाय है। यदि निरंतर 90 दिन कर लिए ना, तो आपकी जीवन की दशा बदल जाएगी। आप अनुभव करेंगे कि आप कितने स्ट्रांग हैं, आपका इम्यूनिटी सिस्टम कितना मजबूत है, आपका आत्मबल कितना मजबूत है। हाँ, इतना जरूर कहना चाहता हूं कि ये संतों का प्रसाद है, ऋषियों का प्रसाद है, विद्वानों का प्रसाद है, इसमें मेरा कोई मौलिक अधिकार नहीं है। हाँ, अधिकार इतना है कि मैंने सालों से इसका उपयोग कर रहा हूं और इसका लाभ बड़ा उत्तम है। सोचा कि राष्ट्र के लोगों को भला हो, इसलिए आपको बता दिया। तब भी मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। प्रभु के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमस्कार।